Hello students, this is unit two domestic data entry. तो जो सेकंड चैप्टर है वो आपका कीबोर्ड्स को लेके है, जिसमें कीबोर्ड स्किल्स के बारे में बताया गया है आपको। क्योंकि जब भी हम जॉब के लिए अप्लाई करेंगे तो हमारे वो स्पीड पूछते हैं आपसे कि आपकी स्पीड कितनी है। तो जो ये कीबोर्ड स्किल्स है ये आपकी टाइपिंग स्पीड्स को इंक्रीज़ करेगा, ठीक है। तो कई सारे मेथड्स हैं टाइपराइटिंग के, तो इसमें हम कीज़ के बारे में पढ़ेंगे और उनके एग्रोनॉमिक्स पढ़ेंगे और पोजीशन ऑफ फिंगर्स कि हमें कैसे फिंगर्स रखनी है और कैसे हमें टाइप करना है। तो जो कीबोर्ड है उसमें पता है हमें मोर देन हंड्रेड कीज़ होते हैं। 108 कीज़ का सबसे छोटा कीबोर्ड है जिसमें कई सारे कीज़ हैं, जैसे alphabet keys, digit keys, then symbols. तो ऐसे हमें कई सारे कीज़ प्रेस करने पड़ते हैं एक कमांड को ऑपरेट करने के लिए, कमांड को चलाने के लिए। तो इसको कहते हैं touch method. Touch method means हमें बहुत तेज़ नहीं प्रेस करना, जस्ट हमें हल्का सा टच करके प्रेस करना है ताकि वो कीज़ जो है वो स्क्रीन पे सेंस कर ले और डिस्प्ले कर दे। तो there is no need to search the keys while typing if one has to move the fingers. मतलब अगर हमें याद हो जाएगा कौन सी कीज़ कहाँ पे है तो हमें बार बार कीबोर्ड देखने की ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्टली सिर्फ फिंगर्स को मूव करेंगे और टाइप करते जाएंगे। और touch typist knows the location, ठीक है, और वो मसल्स मेमोरी याद रखता है कि कौन सी फिंगर से कौन सा की हमें प्रेस करना है। इसमें सिर्फ हमें एट फिंगर्स यूज़ करते हैं, जो हम थंब है थंब को छोड़ देते हैं, लिटिल फिंगर से लेके, ठीक है, और फोर फिंगर्स लेफ्ट हैंड के और फोर फिंगर्स ही हमारे राइट हैंड के दोनों यूज़ होते हैं। और जो थंब होता है वो यूज़ करते हैं स्पेस बार के लिए। तो हम स्टार्ट पोजीशन देखते हैं, जिसे हम होम रो भी कहते हैं, जो आपका मिडिल रो है, ओके। एक होता है क्यू डब्ल्यू वाला लाइन, एक होती है जेड वाली लाइन, जो बीच में होती है ए एस डी एफ वाली लाइन, उसे हम होम रो कहते हैं। और वही हमारी स्टार्टिंग पोजीशन है। हमें सबसे पहले फिंगर्स अपनी वहीं रखनी है। तो इस मतलब बेसिकली कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं अपनी टाइपिंग को? बाय प्रैक्टिस कोई और इसमें तरीका नहीं है शॉर्टकट कोई नहीं है। हम जितना प्रैक्टिस करेंगे चीज़ों को, उतनी ही हमारी स्पीड बढ़ती जाएगी। W P M means word per minute तो आपकी स्पीड धीरे धीरे होकर सिक्सटी वर्ड्स पर मिनट हो जाएगी और इससे आगे भी अचीव हो सकती है। और ऐसे कई सारे हमारे वेबसाइट्स एंड सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे रैपिड टाइपिंग ट्यूटर है, जिसके द्वारा वो स्क्रीन पे दिखाता रहता है आपको और आपको उसको देख के टाइप करना होता है। Now the types of keys सबसे पहला जो दिया हुआ है वो है आपका अल्फ़ा न्यूमेरिक जिसमें अल्फ़ाबेट्स भी हैं और नंबर्स भी हैं। ठीक है तो ए टू जेड आपके अल्फ़ाबेट्स हो गए और ज़ीरो टू नाइन आपके नंबर्स हो गए। Now we have punctuation keys जो आपके स्पेशल कीज़ हैं कॉमा डॉट ब्रेसेस पैरेंथेसिस ये सारे आपके पंक्चुएशन कीज़ हैं। Then we have alt key जो कि कंट्रोल की है मतलब इसको हम सिंगल प्रेस का कोई यूज़ नहीं है। We have to press some other key with this alt key then we have arrow keys shift and alt दोनों देख लिया हमने। Then we have back space back space से हम कर्सर के लेफ़्ट पोजीशन की चीज़ों को डिलीट करते हैं। मतलब उससे लेफ़्ट साइड ये मूव करता जाएगा और चीज़ों को इरेज करता जाएगा। इंसर्शन पॉइंट जहाँ पे कर्सर उसे क्या बोलते हैं? Insertion point then we have caps lock key जो कि टॉगल की है। टॉगल की मीन्स एक बार प्रेस करो तो कोई और फीचर यूज़ होता है और सेकेंड टाइम प्रेस करो तो उसका फीचर वाइस वर्सा हो जाता है। Then we have control key जो कि कंजंक्शन की है, जैसे हमारा ऑल्ट की था। ये अकेला किसी उसमें पर्पज़ नहीं है इसका। We have to press with some other key also तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ़ टू कीज़ है। कंट्रोल प्लस कुछ भी हो सकता है second letter then we have delete key जो कि डेल की है, और इससे आपके राइट साइड की चीज़ें डिलीट होती हैं and we can delete the files and folders also then enter key और रिटर्न की दोनों सेम है, उसे हम एंटर की भी बोलते हैं रिटर्न की भी बोलते हैं, जो कि हमें नेक्स्ट लाइन में लाने में हेल्प करता है। Whenever we press the enter key it comes to the next line escape key हम कोई भी कमांड चला रहे हैं, कोई पीपीटी चला रहे हैं, कोई वीडियो चला रहे हैं स्केप दबाने से वो फ़ंक्शन जो है वो रुक जाता है। Then we have function keys सबको पता है एफ़ वन से एफ़ ट्वेल्व तक होती हैं और इसका फ़ंक्शन चेंज होता रहता है अकॉर्डिंग टू the programme जो भी प्रोग्राम चल रहा है उसके अकॉर्डिंग इसके फ़ंक्शन जो है वो चेंज हो जाते हैं। जैसे एफ़ वन जो है वो मैक्सिमम हेल्प के लिए यूज़ होता है।
जैसे हम की को प्रेस करते हैं, एक इलेक्ट्रिक सिग्नल फॉर्म होता है जो ट्रांसमिट होता है कंप्यूटर के कंपाइलर के पास, और वो फिर रिस्पॉन्ड करता है। और जो कीबोर्ड में जो भी हम टेक्स्ट प्रोग्राम जो होते हैं वो फिर जी यू आई पे जो भी हमारा यूज़र है, मॉनिटर है, प्रिंटर है, जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसके द्वारा वो उस डिवाइस पे शो होता है। Then we have numeric keypad, ये अलग से कीज़ होती हैं। When we want to type the only numbers, हमें अल्फ़ाबेट्स की ज़रूरत नहीं है तो हम यहाँ से यूज़ करते हैं इसको। We have all the symbols, plus, minus, multiply, slash, decimal point. अच्छा, ये भी एक टॉगल की है क्योंकि जब हम नम्स लॉक को प्रेस करते हैं तो ये ऑन होता है, और जब नम्स लॉक को दोबारा प्रेस करते हैं लाइट बंद हो जाती है, तो ये home, page up, arrow keys वाला काम करता है। ओके, तो ये डिपेंड करता है, ये इसको भी हम टॉगल की ही बोलेंगे, which changes the position when we press it twice. Then we have home keys, बताया था मैंने आपको, जो आपकी सेंटर लाइन है उसे हम होम की बोलते हैं। A S D F G H, ये जो लाइन है ये पूरी आपकी होम कीज़ कहलाती है। होम वो है, रो है जिसकी होम कीज़ आपकी ये है A S D F and semicolon L K J. तो आपको फिंगर्स ऐसे प्लेस करनी है इसमें। अच्छा, अगर आप बिना देखे करोगे तो कैसे पता चलेगा आपको? Then we have guide keys. जो आपका एफ और जे है बटन, उसके नीचे एक हल्की सी लाइन दिख रही होगी आपको यहाँ पे। एफ और जे पे हल्का सा लाइन है, वो लाइन थोड़ी उभरी हुई सी है, तो हम बिना कीबोर्ड देखे भी अपनी फिंगर को प्लेस कर लेते हैं। ये उभरा हुआ जहाँ होगा वो आपका उस फिंगर से स्टार्ट करना है और लिटिल फिंगर तक लेके जाना है उसको। ओके, तो टेंजेबल मार्क है, टेंजेबल मीन्स जो आप महसूस कर सकते हैं उसको, और ये आपके फिंगर्स को पोजीशन करने में हेल्प करता है। Now we have typing and deleting text. ये आप सबको पता है, जब आपको टाइप करना है तो क्या करना है, click on the letter on the keyboard. Delete करना है तो बैक स्पेस या डिलीट की से आप उसको डिलीट कर सकते हैं। टाइपिंग अ नंबर, अगर नंबर दबाना है तो आप नम्स लॉक पर जाके देख सकते हैं, नहीं तो आपके जो ऊपर ऊपर है टॉप रो, वो भी आपकी नंबर्स वाली ही होती है। Then typing the capital letters, हम कैप्स लॉक ऑन करके भी टाइप कर सकते हैं, तो ये सभी को कैपिटल कर देगा। हमें सिर्फ सिंगल लेटर करना है तो हम शिफ्ट के साथ भी उसे प्रेस करेंगे। Then we have the combination, conjunction ये फिर से है, shift plus the letter makes it capital. और अगर सब कुछ कैपिटल लिखना है तो हम कैप्स लॉक दबा के रखेंगे तो वो कैपिटल टाइप करेगा। एक बार क्लिक प्रेस करने पे वो कैपिटल में आ जाते हैं एंड सेकंड टाइम प्रेस करने पे वो स्मॉल में आ जाते हैं।
Then we have typing symbols. जो सिंबल्स होते हैं ऊपर वाले, ये आपने देखे होंगे, कीबोर्ड पर मैं दिखाती हूँ आपको। ये सिंबल्स हैं वन टू थ्री फोर के ऊपर वाले। इनको प्रेस करने के लिए हम शिफ्ट प्लस इन सिंबल्स को प्रेस करेंगे तो वो आपके सिंबल्स प्रिंट हो जाएंगे। हम शिफ्ट कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, it can be left. अगर आपका सिंबल राइट हैंड की साइड है तो आप लेफ्ट की प्रेस करेंगे लिटिल फिंगर से, और अगर आपका लेफ्ट की साइड है तो राइट वाला की प्रेस करेंगे। Then typing a sentence, हमें पता है हर वर्ड के भी बाद में स्पेस देना है, तो you have to press the space bar. तो स्पेस बार दबाने के लिए हम थंब का यूज़ करते हैं। न्यू लाइंस, तो हम उसके लिए एंटर की या रिटर्न की का यूज़ करते हैं। यहाँ तक तो सिंपल था आपका। अब आता है गाइडिंग फॉर टाइपिंग, हम, हमें कैसे गाइड करना है। The cursor key serves as a guide, जहाँ पे वो कर्सर है वही आपका गाइड की है, वहीं पे टाइपिंग शुरू होगी आपकी। और cursor is a small downward line that flickers in the sentence while typing, जो ब्लिंक करता रहता है बार बार। ठीक है, ये पोजीशन जो होती है इसको हम चेंज कर सकते हैं by using the mouse also. फिर आया आपका पॉइंटिंग डिवाइस। हम चाहते हैं टाइपिंग ना करके डायरेक्टली कंप्यूटर पे पॉइंटिंग डिवाइस से करें। We can draw the devices such as mouse. ठीक है, but drawing a line curve जो है ये थोड़ा सा माउस के थ्रू ही हो सकता है। We have to draw a line in between. Now we have mouse. Again mouse is a pointing device, place on the screen which has a cursor. और ये सेलेक्ट करने के, रिसाइज विंडो, सेलेक्टिंग एक्शंस, इन सब के काम आता है फ्रॉम द स्क्रीन। माउस में बेसिकली थ्री बटन्स होते हैं, वैसे तो अब टू ही होते हैं, बीच में स्क्रॉल बार का एक फंक्शन आ गया है आजकल। तो ये आपका थ्री पार्ट्स हैं, बटन्स हैं, हैंडल एरियाज हैं एंड रोलिंग ऑब्जेक्ट्स हैं। तो ये है आपका left button, right button and scroll bars. और जो अर्लियर हुआ करते थे वो आपके दो कीज थे, लेफ्ट एंड राइट। अब करना कैसे है देखिए, you have to put your right hand on the mouse, if you are left then put your left hand. ठीक है, then index finger on your left button and middle finger on your right button.
Hold the mouse with the thumb and ring finger. ठीक है, लेफ्ट आपके इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर आपके बटन्स पे होंगे और आपका थंब और जो रिंग फिंगर है वो आपके की माउस को पकड़ने की हेल्प करेंगे। In this case your little finger is free. Then we have a mouse pointer. Mouse pointer looks like an arrow. ठीक है, ये एरो दिखाया हुआ है, ये आपका माउस पॉइंटर है जो कि जहाँ जाएंगे वहाँ आपको मूव करता रहेगा। Now we have the positions. देखिए कैसे पकड़ना है, कैसे रखना है, ये आपका दिया हुआ है इसमें, correct incorrect. It it should be easy, बहुत इजी रखना है आपको, कोई हार्श नहीं है। ठीक है, put your hand smoothly. Now we have a cursor. वो पॉइंटर था जो आपका स्क्रीन पर जब हम टाइप करेंगे तो ये आपका ऐसा कन्वर्ट हो जाएगा, it's like an आई, और ये आई की तरह आपका होगा, जहाँ जहाँ आप करेंगे उसको वहाँ वहाँ टाइप होना शुरू हो जाएगा। एंड वही पॉइंटर आपका चेंज होता है इस फिंगर में जब आप वेब ब्राउज़र पे जाते हो, when we want to point a hyperlinks, जहाँ पे हम क्लिक करके दोबारा नया पेज खुलता है तो ये आपका ऐसा पॉइंटर चेंज हो जाता है। अब माउस से हम क्या क्या कर सकते हैं आप सबको पता है, left click, right click, scroll. एक चीज़ ध्यान रखेंगे आप, जो लेज़र वाले हैं उनमें एक लाइट बीम डिटेक्ट होती है जिससे पता चलता है कि आपका ये माउस वर्किंग पोजीशन में है या नहीं। ऐसे ही लैपटॉप में जो होता है एक फ्लैट सरफेस होता है जिसको कि हम फिंगर से मूव करते हैं। तो आपका जो फंक्शंस है वो है सिलेक्शन, ड्रैगिंग, मूविंग, पेस्टिंग, और राइट से आप कॉन्टेक्स्ट मेन्यू ले आते हैं अगर एप्लीकेबल है तो। Then we have left click, double click, right click. सबके क्या फंक्शन है पता है आप लोगों को। लेफ्ट से सेलेक्ट करते हैं, डबल क्लिक से ओपन करते हैं और राइट क्लिक से उसके जो मेन्यूज़ है, सब कमांड्स हैं, वो खुल जाते हैं। Then we have drag and drop. कोई चीज़ कहीं से लेके जानी, कहीं और ड्रॉप करनी है, उसका पोजीशन चेंज करना है तो हम ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। We scroll, scroll means we want to move the page up and down. Blocking, blocking means selecting the text. हम लेफ्ट बटन प्रेस करके उसको ड्रैग करते हैं तो वो सेलेक्ट हो जाता है। तो ये सारे कुछ फंक्शंस हैं of a mouse. Okay, then ergonomics. Ergonomics means जो एक इफेक्टिव टाइप टाइपर होगा, वो जो टाइपिस्ट होगा वो कैसे अपनी चीज़ों को मेंटेन करेगा और कैसे अपनी स्पीड और एक्यूरेसी को इम्प्रूव करेगा। The first thing is sitting position, posture. हमें बैठना कैसे है, ठीक है। Sit straight, slightly bending your neck forward and check your comfort. पहले मैंने कहा था माउस के लिए भी हमें अपना कंफर्ट पोजीशन देखना है जिससे हम इजीली काम कर सकें। Okay, elbow should be straight. ये पूरी फिगर है आपको दी गई है कि आपको कैसे कैसे बैठना है, आपके फिंगर्स का विड्थ कितना होना चाहिए, फीट का पोस्चर कैसा हो, hips and your angle of your back, मतलब बैक में भी दर्द ना हो, लोअर पोर्शन में भी ऐसा रेस्टिंग पोजीशन हो। Now we have the position of your hands. आपकी आईज और हैंड्स कैसे होना चाहिए। अक्सर हम रॉन्ग पोजीशन में ब-, खुद को अच्छा लगता है पर ये नुकसानदायक भी है। तो this is the angle of your screen and your back. Your elbow should be, don't touch the elbow to the body, not too far. ऐसा ना हो कि बहुत दूर रखो और ऐसा ना हो कि बहुत ही पास हो, तब भी आपकी you can have a pain. Monitor placement, कितने इंचेस का स्क्रीन और कितनी दूरी होनी चाहिए उसकी। माउस एंड कीबोर्ड प्लेसमेंट 20 सेंटीमीटर के लगभग दूर होना चाहिए वो। चेयर एंड टेबल प्लेसमेंट, ये सारे आपके एग्रोनॉमिक्स, एग्रोनॉमिक्स में आते हैं, जिसकी कि आपको कैसे प्लेस करनी है चीज़ों को अपने। अब जो मैटर टाइप करना है उसे कहाँ रखेंगे आप, लेफ्ट और right side with the copy holder. Now the position of your fingers on the keyboard बताया था मैंने आपको, होम रो में हम रखते हैं A S D F semicolon L K J पे, ठीक है। तो ये आपका होम कीज हो गई, गाइड की पे आपकी इंडेक्स फिंगर होगी, एलोकेशन ऑफ your fingers आ गया, ओके। मतलब इंडेक्स फिंगर कहाँ रखना है और ये आपकी प्लेसमेंट हो गई। तो this is a first session और ये आपके इसके क्वेश्चंस हो गए। अब आती है बारी थर्ड रो की, मतलब आप मिडिल रो से टॉप रो पे कैसे वर्क करेंगे। तो आपका लेफ्ट फिंगर जो है, लिटिल फिंगर क्यू को, ring finger W, middle finger E और इंडेक्स फिंगर आपको आर और टी दोनों को प्रेस करेगा। Okay, L F means little finger, R means ring finger, middle finger, और जो आपका इंडेक्स फिंगर है वो अब चार कीज़ को यूज़ कर रहा है, आर टी तो है ही, और साथ ही साथ जो आपका एफ और जी है, ठीक है, जी पे कोई फिंगर नहीं थी हमारी, तो एफ और जी को भी आपका इंडेक्स फिंगर ही वर्क करेगा। तो एफ जी आर टी ये चारों इंडेक्स फिंगर से होंगे, लेफ्ट वाले और राइट वाले से जे एच यू और Y. Okay, is it clear? Now अब हमने टाइपिंग स्टार्ट करनी है अपर रो की। लेफ्ट फिंगर हमें रखना मिडिल रो पे ही है, हम उसे टॉप रो पे लेके नहीं जाएँगे, हम मिडिल रो पे रखेंगे, होम रो पे रखेंगे और उसको बार बार ऊपर नीचे प्लेस करते रहेंगे। Now the bottom row, अब इसमें आपके पास फिर वही है, जेड आपका लिटिल फिंगर से होगा, X ring finger, C middle, okay, ये दिया हुआ है आपका। ओके, तो little finger does, uh, not used. Ring finger से हम जेड को प्रेस करेंगे, then type X and C with the middle finger, then type full stop and N, uh, full stop comma M N with only, only left, uh, left hand का लिटिल फिंगर कहीं यूज नहीं होगा आपका। Okay, then V B are type with the four finger, that is index finger of left and right hand. V जो होगा वो लेफ्ट हैंड से और बी जो होगा वो राइट हैंड से। देखिए यहाँ दे रखा है आपका लेफ्ट की का लिटिल फिंगर को कोई भी वर्ड असाइन नहीं है, then ring finger पे जेड, मिडिल फिंगर पे एक्स, इंडेक्स फिंगर पे सी और वी। ऐसे ही लेफ्ट राइट के लिटिल फिंगर पे फुल स्टॉप है, रिंग फिंगर पे कॉमा, मिडिल फिंगर पे M, then N and B. तो इस केस में आपका लेफ्ट हैंड का लिटिल फिंगर जो है वो फ्री है। तो ये कुछ उन्होंने एक्टिविटी दी है, you have to type this. Now we have this keypad number, जो पैड है आपका नंबर, तो इसमें आपको दिया गया है लिटिल फिंगर से वन, रिंग फिंगर से टू, मिडिल से थ्री, इंडेक्स से फोर, इंडेक्स से फाइव, इंडेक्स से सिक्स, इंडेक्स से सेवन, then middle से एट, रिंग फिंगर से नाइन एंड लिटिल फिंगर से ज़ीरो।
ये तो हम नंबर कैप नंबर पैड जो हम कैसे भी कर सकते हैं। वैसे राइट हैंड से जो जो रूल है वो ये कहता है। Okay, now we have using the numeric keypad. यहाँ पे फाइव आपका गाइड की है। Now this is the important topic, successful keyboarding tips. ये आपके पेपर में भी आता है। हमें फेदर टच, फेदर मीन्स पंख की तरह हल्का सा टच करना है, not undue pressure, बहुत प्रेशर उस पर नहीं डालना, ठीक है। Rest your finger on the home row. अगर हमें लग रहा है कि हमें कुछ रुकना भी है तो हम होम रो पे ही रुकेंगे ताकि हमारी प्लेसमेंट जो है वो चेंज ना हो। तो ये सारे कुछ आपके की पॉइंट्स हैं। ओके, बेसिकली यही है कि आपको बहुत सॉफ्टली यूज़ करना है इसको, ना कि बहुत हार्श। तो ये कुछ असाइनमेंट्स है। फिर आपका टाइप, टाइपिंग ट्यूटर जो है, रैपिड टाइपिंग ट्यूटर है, सॉफ्टवेयर में बताया गया है। तो ये सॉफ्टवेयर का यूज़ है, जिसको जो डाउनलोड करेगा वो यूज़ कर सकता है इसको। तो इसमें आपके थ्री स्टेजेस हैं, stage one, stage two and stage three. तो स्टेज वन में आपको कैप्स लॉक का यूज़, ठीक है, looking at the keyboard is strictly prohibited, बिल्कुल नहीं देखना है। स्टेज टू में आपको मेमोराइजिंग the, जो भी आपका सिलेबस है, जो भी वर्ड्स है उसको मेमोराइज करना, कौन सा वर्ड कहाँ पे है। Then third stage में आपको परफेक्ट स्किल रिक्वायर्ड आएगा। तो देखिए ये आपका दिया हुआ है, जो आपका ऑरेंज वाला है वो आपका लिटिल फिंगर है, येलो रिंग फिंगर है, ब्लू मिडिल फिंगर है और ऑरेंज जो है वो आपका इंडेक्स फिंगर है। इस तरीके से यहाँ पे है आपका राइट हैंड साइड पे जो ये ऑरेंज वाला पार्ट है ये आपका पूरा लिटिल फिंगर है, then your ring finger, middle finger and your index finger. Okay, ये ऑरेंज उन्होंने दो जगह दे दिया है, ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो गई है। पर जो ये आपका फोर फाइव वाला पार्ट जो जा रहा है ये आपका सारा जो है वो इंडेक्स फिंगर से है, जबकि बाकी जो ऑरेंज पार्ट है वो आपका सब लिटिल फिंगर से है। ठीक है, ये दोबारा रिवीजन दे रखा है, बेसिकली रिवीजन ही है ये। टाइपिंग ट्यूटर में कैसे ये आपका स्क्रीन पे ऐसे आ रहा होगा और आपको उसको देख देख के टाइप करते जाना है।
फिर टेक्स्ट पैनल आएगा, ये आपका पूरा उसने बिगनिंग क्लास दे रखी है, इंट्रोडक्शन है, बिगनर्स है, ठीक है। तो ये सारा आपका typing, rapid typing tutor software के बारे में बताया गया है। चीज़ें वही हैं इसके अंदर, how to resume, how to pause, सब चीज़ें वैसी हैं। इसमें साउंड की आवाज़ भी आएगी आपके। ये रहा लेसन जैसे दे रखा है आपका, बेसिक है, फिर शिफ्ट कीज़ है, न्यूमेरिक पैड्स हैं, ओके। और इसमें फिर रिजल्ट भी आता है कि आपका एरर्स कितने थे, आपकी रेटिंग कितनी गई है, आपके स्किल्स कितने बड़े हैं, you are a beginner और अ चैम्पियन, यह सबको वर्ड पर वर्ड मिनट का आता रहेगा आपका। भाई स्पीड ट्वेंटी थ्री होनी चाहिए, आपकी करंटली टेन है, could do better. ये पूरा टाइपिंग ट्यूटर के ऊपर पूरा दिया हुआ है। Green letters not right input, yellow means right input extending the expecting time frame, red जो है वो रॉन्ग इनपुट्स है, ऑरेंज जो है वो wrong inputs with exceeds the time frame. Then we have error window. ये पूरा आपका टाइपिंग ट्यूटर के उसमें दिया हुआ है। And you have to analyse your statistics कि आपको कितना टाइम लगा टाइप करने में। ये पूरी आपकी एक्यूरेसी रिजल्ट आ रहा है। Press control plus one on the on the keyboard to see the C P V, characters per minute, words per minute, ठीक है। ये सारी स्ट्रेटजी है, सारा आपका एनालिसिस रिपोर्ट आती है पूरी। तो ये जब आप यूज़ करेंगे इसको प्रैक्टिकली तभी पता चलेगा। बेसिकली यही कि आपको कौन सी फिंगर कब प्रेस करनी है, ये आपको इसकी प्रैक्टिस करवाई जा रही है इसके through. We have the panel, ये ऊपर स्क्रीन पर पैनल आता रहेगा और आप उस पर प्रेस करते रहेंगे। Then we have shift keys, हमें कुछ कैपिटल में कुछ स्मॉल में दिया जाएगा। Then we have number pads. Then what is the formula of calculating the speed, ये है कुछ एब्रीवेशंस है, W P B, net W P B, C P M, K P M. तो ये फॉर्मूला है आपका, simple speed, net speed, accuracy in the word percentage, typing rhythm कैसी है आपकी, Then your overall rating calculations. Good का क्राइटेरिया क्या है आपका? 50 से 80 के बीच में है तो गुड है, 80 से 95 है तो एडवांस्ड है, और मोर देन 120 है तो इट्स जबकि वर्ल्ड्स बुक रिकॉर्ड्स के अंदर बुक्स गिनीज बुक में जो आपका दिया गया है वो है 150 word per word per minute in 50 minutes and 170 word per minute in shorter period. ठीक है, इसकी हाईएस्ट स्पीड थी 212 word per minute. Then we have a practice session. Then this is your exercise. तो जो आपका ये प्रैक्टिकल पार्ट था ये आप अगर सिस्टम पे कर सकते हैं ठीक है। Then these are your question answers and this is your true false. Then short question answers. Okay, thank you.